Welcome to pirated Bigg Boss. Final round में तीन अव्वल दर्जे के हरामी बचे हैं। Ayush खन्ना, बचपन से ही इन्हें कूल देखने का शौक था तो यहाँ ये गे होने का ड्रामा कर रहे हैं। शाहिद ओबरॉय, इनकी किस्मत में भर भर के सिर्फ़ बेवकूफ़ी आई है। पॉपी चूस लिया, इनका नाम ही काफ़ी है। सुबह आठ बजे, उठ जाओ हरामखोरो, ये bigg boss का घर है, तुम्हारी ससुराल नहीं।
अबे bigg boss यार, कभी अच्छा गाना सुना के भी उठा दिया कर। गुड मॉर्निंग अबे तू सुबह सुबह इतना टिंचू के कैसे बैठा है? कितना डिफिकल्ट है ना bigg boss. पहले उठो, तैयार हो, फिर उठने की एक्टिंग करो। साले जब तू घोड़े बेच के सो रहा था ना, मैं तब उठ के ऐसा टिंचो के तैयार हुआ हूँ। तभी तो वैसे लेटे लेटे बात करने में मज़ा आता है। ऑडियंस को लगना चाहिए ना कितना क्यूट लड़का है। अच्छा सुन, मैं कैमरा के सामने तुझे बहुत कन्विंसिंगली गे बोलता हूँ, किसी को कुछ पता ही नहीं चलेगा तो कितना बड़ा लड़की बाज है। अच्छा सुना, अपना वादा याद रखना, अगर तू जीता ना तो भाई से एक बार बोलना है मुझे अपने डोले दिखाने हैं उनके साथ। हाँ हाँ, इसीलिए तो ये स्टाइल चूज़ किया है, ऑडियंस को पता ही नहीं चलेगा मैं कितना बड़ा हरामी हूँ। साले वैसे एक बात बता, ऑडियंस को तू कैसे बेवकूफ़ बनाता है इतना? साले कोई तेरी टोपी देखेगा लगेगा कि पेरिस से आया है, किसी को नहीं पता कि साले तू मीरा रोड का वन बी एच के भी अफोर्ड नहीं कर सकता। इसी को तो एक्टिंग कहते हैं। तू देखता जा मैं येड़ा बन के पेड़ा कैसे खाता हूँ। सबसे पहले मैं तेरी ही पिछवाड़े पे लात मारूंगा। क्या? कुछ नहीं, तेरे डोले बहुत अच्छे लग रहे हैं। सही में? कैमरा में कैप्चर हो रहे होंगे ना? चलो मैं किचन में काम करने की एक्टिंग करता हूँ। आज पॉपी के साथ कुत्तों की तरह लड़ाई करने का प्लान बनाया है। वो शायद एक दो ग्लास भी तोड़ेगा, मज़ा आएगा। <laughs> ठीक है, मैं तो थोड़ा टाइम और लूँगा। अभी थोड़ा सा ड्रामा करना है ना कैमरा में देख के, मम्मी पापा से बात करने की एक्टिंग करनी है, लोगों को फैंटेसाइज तो करने दो, थोड़ा ग्लैमर भी होना चाहिए ना।
दोपहर दो बजे, दो बिना टैलेंट वाले नल्ले, पॉपी और शाहिद, bigg boss के मंच को एक्सप्लॉइट करके गली के कुत्तों की तरह लड़ते हुए।
भाई सुन, आज सही लड़ाई होनी चाहिए, खतरनाक वाली, कैमरा में कैप्चर हो जानी चाहिए एकदम, टीआरपी आज अपने को ही लपेटनी है। हाँ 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 हाँ, लड़ाई लड़ाई लड़ाई। यार तेरे जो है ना डोले बहुत अच्छे लग रहे हैं, लगता है मुझे भी गुस्से की एक्टिंग करते हुए जो है ना शर्ट उतारनी पड़ेगी। भाई जरा जरा लेफ्ट हो, सामने वाले कैमरा में अच्छा प्रोफाइल मिलेगा ग्लास तोड़ने का।
हाँ। कोई हराम खोरी वाली हरकत तो कर भाई, तभी तो अपनी मर्दानगी दिखाऊँगा, ग्लास भी तो तोड़ना है। ये ये ले भाई, अब तेरे भाई के डोले भी शाइन मारेंगे। जियो, क्या बॉडी दिखाई है साले। हम्म मुझे मर्दानगी दिखाता है। अबे Ayush, अबे कहाँ गया बे? अरे बहुत अच्छी लड़ाई चल रही है यार, लड़ाई रुकवाने की एक्टिंग तो कर कम से कम, वरना सच में लड़ना पड़ जाएगा यार। कहाँ है भाई? हम लोग एक दूसरे का नेटफ्लिक्स शेयर करते हैं।
शाम छह बजे पॉपी ने आज गली के गुंडों की तरह घर में ग्लास तोड़ा। ग्लास का कांच Ayush को लग गया। फिर क्या था, Ayush ने दनादन पॉपी के चार पांच चाटे मारे। ओवर स्मार्टनेस में अपनी इज्जत का फलूदा बनाकर कन्फेशन रूम में bigg boss की गालियां सुनने के लिए बैठे पॉपी ने। पॉपी ग्लास देख के नहीं तोड़ सकता था। अबे ये शाहिद को मार देता तो कुछ काम भी आता। साला किसी को मैनिपुलेट नहीं कर पाता। बस डोले दिखवा लो उल्लू के पट्टे से।
यार एक तो तू ये रुक रुक के बोलना बंद कर, एक फ्लो में बोला कर। bigg Boss चाहते हैं, अबे बोलना क्या चाहते हैं?
पूरी की पूरी टीम शर्मिंदा है कि ये लड़ाई वीक में सिर्फ एक बार हुई है। हरामखोरों, अपना पर डे का बजट याद करो, मेरे से भी ज्यादा है। आयशा और शाहिद को तो फिर भी समझ में आता है। साले कोई पॉपी नाम का आदमी इतने पैसे कैसे ले सकता है?
नाम पे मत जाना साले, दिमाग खराब हुआ पड़ा है, तोड़ दूंगा। साले बीवी ने दिमाग खराब कर रखा है, बोल रही थी कि bigg Boss नहीं जीतना तो विनर से शादी कर लेगी। अब एक बात बता, अगर ये Ayush जीत गया तो करेगी उससे शादी? बेवकूफ औरत।
साले तेरी शक्ल देख देख के ही गुस्सा आ रहा है। मन तो कर रहा है एक घूसा मार दूं। दो महीने से मीट नहीं बना है मेरे घर में। घर वापस जाने के लिए प्रोड्यूसर से लिफ्ट लेता हूं और नाम है bigg Boss. और तू कौन है बे? पॉपी। बेचारी सैंडी ने किस चोमू से शादी कर ली।
साले तुझे नाम कैसे पता बे?
अबे गधे, तेरा पूरा बायोडेटा हमारी टीम के पास है, वरना साले तुझ जैसे मवाली दिखने वाले को हम यूं ही घर में घुसने देंगे? हरामी, जो ग्लास तूने तोड़ा है वो तेरी दोनों किडनियों से भी महंगा है। बच गए।
बच गए?
क्या बच गए?
मैंने सुना तूने बोला बच गए।
अबे मतलब सब बच गए। ग्लास तोड़ने से किसी को चोट नहीं लगी। अब सेटिस्फाई हुआ मेरे बाप?
यार सही बताऊं ना तो सारी फ्रस्ट्रेशन अपने आप से ही है साला, इसलिए हमेशा गुस्से में रहता हूँ। यार एक बात बता, अपने बच्चे का नाम कौन रखता है यार पॉपी? किस्मत ने हमारे साथ चूस लिया नाम का मजाक पहले ही कर रखा है, तो पॉपी नाम की उंगली करनी जरूरी थी माँ बाप को?
तुझे लगता है तेरी प्रॉब्लम बड़ी है? साले कल तेरी बीवी, ओ मतलब मेरी गर्लफ्रेंड, मुझे जबरदस्ती मंदिर ले गई। जूते उतारे तो दोनों जुराबों में छेद था। और साले तेरे कच्छे भी ब्रांडेड हैं। साले तुझे यहाँ होना ही नहीं चाहिए। पॉपी नाम का आदमी कितने नोट छापेगा बे? थोड़ी सी शर्म है तो चुल्लू भर पानी में अपनी बदसूरत शक्ल डुबा और निकल जा घर से।
अबे जा साले, मुझे कोई नहीं निकाल सकता, पॉपी है मेरा नाम।
पता है साले, वही तो प्रॉब्लम है। अगर मैं एक सुअर का बच्चा भी पालूं तो भी ये वाहियात नाम ना रखूं।
साले जूता निकाल के मारूंगा।
चल साले निकल कन्फेशन रूम से।
चल
चल साले।
चल साले, मुझे बात नहीं करनी तेरे से।
रात नौ बजे bigg Boss की प्रथा को कायम रखते हुए Ayush और शाहिद अपनी यूजुअल बकवास करते हुए।
यार ये नहीं पता था इतनी मेहनत करनी पड़ेगी। मतलब थकान वकान कुछ हुई नहीं है बट थकान करने की एक्टिंग करना कितनी मेहनत का काम है ना। हाँ यार मेहनत तो है, पर आज जो है ना मेरे डोले बाहर आ गए यार। कल मैं फ़ोन में पूछूंगा भाईजान ने कोई कमेंट किया क्या मेरे डोलों पर? साले ये मत बोल, हमें अपना फ़ोन दिखाना अलाउड नहीं है। ओ पर ये तो एडिट कर लेंगे। अबे ये sasta bigg Boss है, इनके पास एडिट वेडिट के पैसे नहीं है। एक बात बताऊं, वो जो झाड़ू मारने आता है ना कैमरा ऑफ करके, वही bigg Boss है। वो bigg Boss है, साले की हाइट पाँच फुट है केवल। हाँ वही, वो यहाँ से वीडियो लेता है और रात को अपलोडिंग पे लगा देता है। sasta bigg Boss है ना तो पूरी रात लग जाती है अपलोडिंग पे, इतनी स्लो स्पीड ले रखी है। यार वो आदमी मेरे से पॉपी की बीवी के बारे में पूछ रहा था। क्या वो साला सैंडी में इंटरेस्टेड है? तू जानता है सैंडी को? अबे वो छोड़, इंटरेस्टिंग बात यह है कि bigg Boss नॉटी है। Bigg Boss you naughty boy. Cap जो है ना उल्टी करके पहनता हूँ, थोड़े बाइसेप्स और देखने चाहिए। तुझे पता है भाई जो है ना मेरे बाइसेप्स पे कल कमेंट कर सकते हैं। Oh my God, पता है। सुनो खिचड़ी बना रहा हूँ, फिर मत बोलना पहले नहीं बताया। भाई ऑमलेट खिला दो ना, प्रोटीन नहीं मिल पा रहा है। और भाभी को मिस नहीं कर रहे हो मिस्टर चूस लिया? साले नाम पे नहीं जाने का, बाप पे जा चलेगा बट नाम पे नहीं जाने का। और तुझे क्या इंटरेस्ट है बे मेरी बीवी में? साला जिसको देखो मेरी बीवी के बारे में पूछ रहा है। किसी और ने भी पूछा क्या?
सही बताऊं तो बेचारी सैंडी की किस्मत ही खराब है, जिसके पल्ले ये नल्ला पड़ गया। साला ये घर में भी खिचड़ी ही बनाता है।
अच्छा अब समझ में आया, साले तुम सब मेरी बीवी के साथ मिले हुए हो। हाँ साले वो चाहती ही नहीं है कि मैं जीत जाऊं।
ये सचमुच में नल्ला है।
ए नल्ला नहीं बोलने का।
ठीक है, नहीं बोलते नल्ला, तेरा नाम ही काफी है, पॉपी चूस लिया।
ए नाम पे नहीं जाने का, बोला ना नाम पे नहीं जाने का।
अबे घोचू, डिसाइड कर ले क्या बोले तुझे। वैसे मैंने तेरा नाम रख लिया, पॉपी नल्ला चूस लिया।
साले bigg Boss, साले। अरे अरे इतनी क्या जल्दी है जाने की, जरा रुकिए सुनिए तो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए। अगर आपको कोई हमसे शिकायत है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइए, हम अगली बार वो शिकायत का मौका आपको नहीं देंगे। और अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, आपको टाइमली नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। और जैसा मैं हमेशा कहता हूँ, स्टे हम्बल स्टे हंग्री।